नमस्कार दोस्तों स्वागत है अब सभी का हमारे और आपके यूटूब चनल बिहार हल्प में और मैं हूँ जीद। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुख मंत्री उद्मी योजना के बारे में जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा कि बिहार सरकार हर आदमी को उदोग लगाने के लिए 10 लाख रुपे तक का लोन देने जा रही है तीसी के बारे में हम पूर्ण डिटेल में बात करने वाले हैं कि हर कास्ट के लिए दोस्तों अलग अलग जो है इजिबिलिटी काइटेरिया रखा गया है और अलग अलग दस्तावेज लगने वाला है यानि कि दोस्तों महिला के लिए कुछ और है और स्टीसी के लिए कुछ करने वाले क्यूंत दोस्तों इसका जो बहुत लंबा प्रोसेस होने वाला है अगर आप लोन लेना चाहते है दो प्लीज आप लाइस तक जरूर देखिएगा तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले आप मैरे शैनल पकर पहली वारे आए तो इस तरह के वीडियो आगे भी देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाला बटन दबा के सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में बेल आइकन को दबा के और प्रेस कर लिजे ताकि जब भी मेरा वीडियो आए तो सबसे पहले आपको नुटिप्रिकेशन मिल सके सबसे पहले दोस्तों आपको हमारे वीडियो कर इसक्रिप्स वाइक में लिंक मिलेगा जैसे आप क्लिक करेंगे तो सिधे इस पोस्ट पे आप चले आईएगा यहां प्याने के बाता दे इस योजना के वाड़े मिलता था लेकिन अब जो है प्लीज दोस्तो सस्क्राइब करके बेल आइकन दबा लिजे तो यहाँ प्याने के बाद दोस्तो आप समझ लिजे सबसे पहले इस योजना के अंतरगत अगर आप बेपार करना चाहते हैं कुछ भी करना उदोग लगा के तो दोस्तो आपको सरकार के तरह से 10 लाख रुप्यत का लोन दिया जाएगा और इस योजना के अंतरगत दोस्तो हम यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हैं और भी बाते हम बता देते हैं क्योंकि दोस्तो यह वीडियो हम ज्यादा लंबा नहीं होने देंगे थोड़ा सिंपल में में समझाएंगे क्योंकि दोस्तो वीडियो कोई का दस्तवेज लाएगा और दोस्तो क्या इसका जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो महिला के लिए यहाँ पर देख लिजिए यहाँ पर अस्थाई निवासी बिहार का होना चाहिए यानि कि परमान पत्र होना चाहिए बिहार का निवास परमान पत्र मैट्रिक परमान प्रफ़ टेखनीक डिवल बाग कोई भी दोस्तों आपको तीन किये हुए परहे लिके लोग तुप बिगते के मिलेगा और 18 से 50 वर्ष के बीच में एज होना चाहिए और दोस्तों आपका कंपनी रईश्टर्ड होना चाहिए यानि कि दोस्तों अगर आपका कंपनी अभी तक दोस्तों नहीं है कोई भी कास्ट से आते हैं तो आपको जो है उदोग अधार पे जाके रईश्टेशन करना पड़ेगा अगर आपको दोस्तों पता नहीं है तो निचे कोमेंट किजी हम उसके उपर भी विडियो बनाएंगे कि दोदो और पास होना चाहिए विण करेंट यानि की UBA को क्या-क्या लगेगा तो UBA का भी दोस्तों इसी तरीके से UBA के बारे में बताया गया है जो की 18 से 50 वर्स के बीच में कोई भी UBA है तो वो जो है कोई दोग लगाएंगे तो यही सब डोकोमेंट बगार है दिया हुआ है इसके बारे में भी आके आपको दोस्तों यहाँ परना पड़ेगा qualification, education क्या है यहाँ पर सबका same है लगबक थोड़ा थोड़ा different है तो यहाँ पर दोस्तों यूबा के लिए यहाँ पर pen card होना चाहिए सब कुछ यहाँ पर दिया हुआ है अब STAC के बारे में बात कर ले तो STAC का भी वही है कि निवास परमान पत्र होना चाहिए intermediate का certificate, अधार card, pen card सब यहाँ पर लिखा हुआ है उसके बाद दोस्तों फोटो, current account भी होना चाहिए सब को current account लेगा है उसके बाद यहाँ पर दोस्तों STAC के लिए भी वही है और STAC को थोट मिलेगा लेकिन अभी जो है सरकार सब के लिए इकाली है और EBC के लिए दोस्तों EBC को पहले नहीं मिलता था और जो EBC है, उसी सेम दोस्तों process OBC और general cast वाला के भी होगा तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर अगर आप general cast से है या EBC से है तो प्लीज आप आके यहाँ पर देखे क्योंकि दोस्तों सभी cast का अगर हम अलग-अलग बताएंगे तो पता चला वीडियो एक गंटा का हो गया और दोस्तों जादा लंबा वीडियो कोई भी नहीं देखना चाहता है तो हम आपको shortcut में समझाने का अभी कोसिस कर रहे है इसका link वीडियो के description में मिलेगा यहाँ पर आप आएंगे सब के बारे में step by step समझाया गया और online process के बारे में भी बताया गया है कि कैसे आपको apply करना है तो अभी फिलाल आपको सारा document इकठा कर लेना है क्या-क्या मांगा जा रहा है सब को जैसे आप इकठा कर लेंगे उसके बाद दोस्तों आपको online apply करना है तो दोस्तों इसके आगे next step का किस चीज़ पर आपको वीडियो चाहिए आप हमें नीचे comment करेंगे उसके उपर दोस्तों हम आपको वीडियो बना के देंगे कि क्या-क्या इस पर दोस्तों आप लगा सकते है तो चलिए दोस्तों वीडियो कहीं पर समाप्त करते हैं फिर मिलते हैं आपसे next वीडियो में